Hello everyone, welcome back to my YouTube channel the Ayurveda. आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं जो NCISM द्वारा नया नोटिस आया, एक आरटीआई का रिप्लाई आया है कि next जो है कौन सी बैच से लागू होगी, और दूसरी चीज़ कि next जो कोर्ट केस चल रहा है, जो सुप्रीम कोर्ट हाई कोर्ट में इधर उधर जा रहे हैं, एडवोकेट्स जो कर रहे हैं, उन सभी का स्टेटस मैं बताऊंगा कि क्या स्टेटस रह रहा है और क्या पॉसिबिलिटी है, इन सब चीज़ों पर चर्चा करेंगे। ठीक है, तो सबसे पहले मैं बता दूं कि अभी फिलहाल में ही एक NCISM की तरफ से नोटिस आई थी जिसमें ये चीज़ें लिखी गई थी कि next जो है, जो 20 दिसंबर से जिनका 2023 से जिनका चालू हो गया है, इंटर्नशिप स्टार्ट हो चुका है, उनको next का EXAM देना पड़ेगा। उनसे पहले अगर स्टार्ट हो गया है या कंप्लीट हो गया है तो उनको कोई next का EXAM नहीं देना है। ठीक है, अब ये जो रिप्लाई आया था NCISM द्वारा, जो नोटिस आया था, ये आया क्यों था? क्योंकि ये चीज़ें तो पहले भी NCISM ने बता रखा है हमें। ये इसलिए आया था कि पाँच फरवरी, ठीक है, पाँच फरवरी 2024 में कुछ स्टूडेंट्स ने जो है आरटीआई किया था एक, जिसमें ये चीज़ें मेंशन थी उनके द्वारा कि सर जो next का EXAM हो रहा है ना, ये कौन से बैच को देना पड़ेगा, उन्होंने यही पूछा था। ठीक है, तो उसका रिप्लाई NCISM ने दे दिया कि 20 दिसंबर से जिनका इंटर्नशिप स्टार्ट हो गया है 2023 में, उनको next का EXAM देना पड़ेगा, उनसे पहले वाले को नहीं देना पड़ेगा। ठीक, तो काफ़ी बच्चे जो हैं ये न्यूज़ सुन के बहुत ज़्यादा पैनिक हो गए हैं, बहुत परेशान हो गए हैं। ठीक है, बहुत लोग इस पर वीडियोज़ बना रहे हैं, आपने देखा भी होगा कि अब तो फिर से NCISM ने यही नोटिस डाल दिया, अब next लग रहा है कि होगा इसी डेट से, जो रूल पहले है उसी के हिसाब से next होगा। लेकिन मैं आपको एक चीज़ बताना चाहता हूँ कि ये जो डेट आई थी ना 20 दिसंबर वाली, ये कोई नई चीज़ तो नहीं है। जिस दिन गैजेट आई थी NCISM द्वारा, न्यू गैजेट आई थी, उसी दिन तो हमें पता था कि हाँ 20 दिसंबर से जो है NCISM इस रूल को लाने वाली है, जिनका इंटर्नशिप स्टार्ट हो गया उनके लिए। ठीक है, बैच तो उस समय भी कंफर्म नहीं थे, तो जब हमें सब पहले से पता था, फिर से NCISM ने वही नोटिस दिया, तो उससे हमें परेशान होने की क्या ज़रूरत है। ओके, क्योंकि हमने जब ऑलरेडी सुप्रीम कोर्ट में केस कर रखा है, हमने फाइल कर रखा है पिटिशन जो है हाई कोर्ट में अभी चल रहा है, अभी उसका रिजल्ट नहीं आया, तब तक परेशान क्यों हो। next EXAM को लेकर जो केस फाइल की थी उसकी स्टेटस ये है कि सबसे पहले हमने सुप्रीम कोर्ट में केस फाइल किया था हमारे एडवोकेट्स ने मिलके। ठीक है, उसके बाद जो हुआ, सुप्रीम कोर्ट ने एक डेट दी थी, बट वहां पे कोई हेयरिंग नहीं हुई, कोई सुनवाई ही नहीं की गई, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट का ये कहना था कि पहले आप हाई कोर्ट में जाइए, हाई कोर्ट में अगर आपको न्याय नहीं मिलता है तब जाके आप सुप्रीम कोर्ट में आइए। ठीक है, तो फिर जब हाई कोर्ट में पिटिशन डाल दी गई, पिटिशन डालने के बाद जो क्या हुआ कि उन्होंने एक डेट दिया, उस डेट पे हमारे वकीलों की बातें सुनकर जो माननीय जज थे, जो न्यायाधीश थे, उन्होंने एक डेट दिया है कि उस डेट तक जो है जो भी चीज़ें हैं उसको क्लियर कर ली जाए, जो प्रूफ है, जो भी रूल्स रेगुलेशन, जो एक्ट रखनी है, वकील सब रेडी करके रखेंगे और उसके द्वारा जो है उस डेट पे एक फाइनल सुनवाई की जाएगी, फाइनल कोई रिजल्ट आ जाएगा। वो डेट आपको बता दूं तो थर्ड अप्रैल, ठीक है, 2024, तीन अप्रैल 2024 का वो डेट मिला है हमें। BHMS का जो है सेम चल रहा है, सब कुछ साथ में चल रहा है। यहाँ तक कि जो BAMS के केस फाइल कराया जिन एडवोकेट ने जो सब कुछ कर रहे हैं, सेम एडवोकेट हैं जो कि BHMS के लिए भी कर रहे हैं, ठीक है। तो BAMS यूनानी एक जगह हो रही है और BHMS एक जगह हो रही है, लेकिन जो जज ने डेट दिया है ना, ये एक ही कोटेशन में दोनों कोर्स के लिए जो है बताई गई है बातें कि दोनों कोर्स को जो है एक ही साथ रिजल्ट हो जाएगा। तो जो भी फैसला आएगा सेम रहेगा BHMS, BMS, BUMS के लिए, ठीक है। तो दोस्तों ये थी अपडेट। अब वेट करते हैं इस डेट का कि क्या होता है। आशा करता हूं मैं कि जो भी फैसला है स्टूडेंट के फेवर में ही आएगा, क्योंकि जब कोई भी नया रूल रेगुलेशन आता है ना तो वो नए बैचेस से आती है, ना कि पुराने बैचेस से। बहुत सी ऐसी एक्ट है, मैं बहुत ज़्यादा डीप तो नहीं जाऊंगा, अगर आप रिसर्च करेंगे तो आपको पता चलेगा। फिलहाल के लिए इतना ही, मिलते हैं एक नए वीडियो में न्यू अपडेट के साथ। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल the Ayurveda को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए ताकि आपको ऐसी ढेर सारी जानकारियाँ मिलती रहे। Thank you so much.